प्लांट बाइटक्रोनुजी का नेक्स लेक्चर है एग्रो बैक्टीरियम मेडियेटड जीन ट्रांसफर एग्रो बैक्टीरियम मध्यस्त जीन स्थनांतरन तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि एपरत्यक्ष जीन स्थनांतरन या इंडिरेक्ट जीन ट्रांसफर क्या जिनोम में जीन को समाविशित करके ठीक है जो पादप को शिकाए है उनमें जिनोम कहां पर होता है उनके केंद्रक के अंदर या नूकलियस के अंदर ठीक है तो उसमें हमें जीन को समाविशित करना है या जीन को इंट्रोड्यूस करवाना है ठीक है स्थाई रुपांतरन प् दर्शित करने लगता है plant तो इसे एपरतेक्ष जीन स्थनांतरण कहते हैं तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे indirect gene transfer इसमें हम क्या करते हैं एक जवानूं का उपयोग करते हैं बैक्टिरिया का uses में किया जाता है जिसका नाम है agrobacterium ठीक है तो Protex Genes Thanantran में हम जो विधी करने वाले है उसका नाम क्या है Agrobacterium Mediast Genes Thanantran या Agrobacterium Mediated Gene Transfer तो इसी कोई हम लोग detail में आगे पढ़ने वाले हैं तो Agrobacterium की बात करें तो या एक gram negative bacteria है या gram जवानू है जो कहां पर पाय जाता है भी पादप की जड़ों के पास, जो प्लांट की रूट्स होती है, उसके आसपास जो भी सोयल या मरदा उपस्तेत होती है, उसमें ये एग्रो बैक्टिरियम जिवानू पाया जाता है, इस एग्रो बैक्टिरियम जिवानू या बैक्टिरिया की दो जातियां है, या दो स्पेसि जैसकी जो की द्वी बीज पत्तरी पौदों के अंदर यानि डाइकोट प्लांट्स के अंदर डिजीज या रोग उत्पन करते हैं ठीक है तो इन जातियों के नाम आपको ध्यान में रखने हैं पहली है एग्रो बैक्टिरियम ट्यूमी फेसियंस और दूसरी है एग्रो बैक् का नाम है घ्राउन गाल थेक हैं इस बैक्टिरिय्य या जवान के अंदर एक वीशेश प्रकार का प्लाजमिड़ पाया जाता है जिसको बोलते हैं Ti Plasmid, तो आप डाइग्राम के अंदर देख सकते हूँ, यह है जवानों या बैक्टेरिया की कोशिका है, ठीक है, और यह है इसका जो Chromosomal DNA जिसको बोल देते हैं, जो Main DNA है, इसके लाबा Extra Chromosomal DNA इसमें पाया जाता है, जिसको Plasmid बोलते हैं, तो यहाँ पर जो Plasmid है, उसका नाम क्या है, Ti Plasmid, Ti की Full Form आपको पता होनी चाहिए, Tumor Inducing या अरबुद प्रेरक, ठीक है, इसका मतलब यह जो बैक्टेरिया है, वो Roots के अंदर, या जड़ों के अंदर, गांठों या Tumor के निरमान को प्रेडित करता है, या Induce करता है, दूसरा है Agrobacterium Rigogenes, यह जो बैक्टेरिया है, यह अवर्त भी जी पौद हो, यानि Dicode Plants के अंदर, एक रोग या Disease उत्पन करता है, जिसका नाम क्या है, Hairy Root Disease, या Hairy Root रोग, ठीक है, यह जो बैक्टेरिया है, इसमें एक विशेश परकार का Plasmid पाया जाता है, जिसका नाम क्या है, R.I. प्लाजमेट, तो इस डागराम के अंदर देख सकते हो भी, यह जवानो कोशिका है, बैक्टेरियल सेल है, इसमें यह तो है, इसका Chromosomal DNA, और इसके अलावा इसमें एक Extra Chromosomal DNA होता है, जिसको Plasmid बोल देते हैं, और यहाँ पर जो Plasmid है, इसका नाम क्या है, R.I. Plasmid, R.I. के निर्मान को प्रेरित करता है, जिससे Root System और ज़्यादा विक्सित वै डेवलब्ड हो जाता है, T.I. Plasmid की हम लोग बात करेंगे आपे, T.I. Plasmid के अंदर एक विशेश पार्ट या भाग होता है, जिसका नाम है T.D.N. ठीक है, अब T.D.N. भाग में वांचित जीन को सम समावेशित किया जाता है, T.D.N. जो भाग होता है, T.I. Plasmid का, उसमें हम लोग desired जो जीन होता है, हमारा जो वांचित जीन होता है, उसमें introduce करवा रेते हैं, समावेशित करवा रेते हैं, ठीक है, और इस प्रकार बना हुआ जो DNA है, वो क्या कर लाता है, पुनर योजी DNA य यह है हमारा T.I. Plasmid, इस T.I. Plasmid के अंदर एक इसका एक भाग या पार्ट क्या कहलाता है, T.D.N. ने कहलाता है, दूसरी तरफ हमारे पास है वांचित जीन या desired जीन जिसको हम प्रवेश करवाना चाते हैं, ठीक है, इस T.I. Plasmid के अंदर, तो T.I. Plasmid में ये वांचित ज जो वांचित जीन है, desired जीन है हमारा, वो T.D.N. पार्ट के अंदर समावेशित या introduce हो चुका है, तो इस प्रकार बना हुआ जो complete DNA है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, पुनर योजी DNA या recombinant DNA, ठीक है, अब इस recombinant DNA को हम लोग प्रवेश करवाते हैं, किसके अंदर, जि prominent DNA या पुनर योजी DNA कोशिका के अंदर आ जाता है, चलिए, अब हम क्या करते हैं भी, जिस पौधे का हमें स्थाईर उपांतरन करना है, या permanent transformation करना है, ठीक है, उस पौधे की हम लोग एक पत्ती लेते हैं, पढ़न लेते हैं, उसको निर्जमित कर लेते हैं, या sterilize कर लेत ठीक है, और फिर उसके blade की help से gold टुकडे या circular उसके pieces काट लेते हैं, ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इन टुकडों को ये जो pieces होते हैं, gold टुकडे या circular piece हमने काटे हैं, leaf के, इन टुकडों को agrobacterium के साथ, agrobacterium क्या है, जवानों है, उसके साथ पूरी रात उश्मायन देत हैं, यानि incubate किया जाता है, incubation किया जाता है, incubator के अंदर रखी, ठीक है, ऐसा करने से होगा क्या भी, जो agrobacterium की कोशिकाएं हैं, कौन सी कोशिकाएं, ये वाली जो कोशिकाएं हैं, यानि transformed जो cells हैं, agrobacterium की, वो प्रवेश कर जाती हैं, कहां पर, पर्ण की कोशिकाओं के पर्ण के टुकड़ों के अंदर जो कोशिकाएं होंगी, जो cells होंगी, उनके अंदर agrobacterium जिवानों प्रवेश कर जाएगा, ठीक है, अब क्या करते हैं, दो दिनों तक इन टुकड़ों को shooting माध्यम में रखते हैं, shooting माध्यम एक ऐसा माध्यम होता है, जो shoot formation, यानि कि हम कह स जाता है, उसको shooting माध्यम बोल देते हैं, तो इसमें shoot system का formation होगा, shoot system बनेगा, पौदेगा, ठीक है, दो दिनों तक हम लोग इस माध्यम में रखते हैं, अब हम shooting माध्यम के अंदर दो chemicals मिलाते हैं, ठीक है, एक तो है canamycin, और दूसरा है carbonicillin, ये दोनों की दोनों के हैं भी antibiotics होती है, तीन से चार सबताओं तक हम लोग समवर्दित करते हैं, या culture करते हैं, ठीक है, shooting माध्यम के अंदर, और ये दो जो antibiotics, canamycin और carbonicillin, ये मिला रेते हैं, shooting माध्यम के अंदर, ठीक है, अब हम फिर से स्थानांतरित करनेंगे, किसके अंदर rooting माध्यम में, ठीक है, जो root formation, यानि की मूल निर्मान के लिए, प्रेडित करता है, जो माध्यम, उसके अंदर स्थानातरित कर देते हैं, और फिर उसमें दो antibiotics मिला जाते हैं, canamycin और carbonicillin, कितने time तक हम इसको समवर्दित करते हैं, तीन से चार सबताओं तक, फिर से इसको culture या समवर्दित किया जाता है, तो इस परकार जो plant है, वो विकसित हो जाता है, पौदा बन जाता है, अब इस पौदे को हम लोग कहा करेंगे, pot के अंदर, गंले के अंदर स्थानातरित करेंगे, greenhouse में स्थापित कर दोता है, तो फिर इसको निकाल कर हम लोग पौदे को खेद की मरदा में, या field की soil के अंदर इसको establish कर दिया जाता है या स्थापित कर दिया जाता है ठीक है अब इसको डाग्राम से समझ लेते हैं यह हमारे पास एक लीफ है या परण है जिसका जिसका surface sterilization हमने किया हुआ है अब इसके गोल टुकड़े काट लेते हैं तो यह है लीफ डिस्क गोल टुकड़ों को लीफ डिस्क बोल देते हैं ब्लेट की सायता से हमने काटे हैं अब इन टुकड़ों को फिर हम कहां डालेंगे एक पेट्रिडिश के अंदर डालेंगे इस पेट्रिडिश में हमने क्या डाल रखा है अभी लिकविड मेडियम द्रव माध्यम डाल रखा है ठीक है लिफ डिस्क को इसमें डाल दिया और इस लिकविड मेडियम या द्रव माध्यम के अंदर क्या है अभी अग्रो बेक्टिरि पूरी रात incubate करते हैं, ठीक है, whole night 12 गंटे की रात है मान लीजे तो पूरी रात हम लोग क्या करेंगे, इसको इश्मायन करेंगे, incubate करेंगे, फिर इसको shooting माध्यम के अंदर स्थनांतरित कर देते हैं, ताकि shoot system का निर्मान हो सके, दो दिनों तक इसको shooting माध्यम में रखते है फिर हम क्या करेंगे भी, इस shooting माध्यम के अंदर दो antibiotics और में लाते हैं, canamycin और carbonicillin, canamycin किसलिए डालते हैं, selection या वरण के लिए, जो transformed plant cells होंगी, या पादप कोशिकाई होंगी, रुपांतरित, उनके वरण के लिए या selection के लिए, दूसरा carbonicillin डालते हैं, carbonicillin क्या करता अभी जो agrobacterium की cells होती हैं, उनको dead करने का, यानि किल करने का, या मारने का काम करती हैं, ठीक है, तो 3-4 weeks के लिए shooting माध्यम के अंदर जो leaf discs होती हैं, उनको हम लोग रखते हैं, फिर उसके बाद क्या करेंगी, rooting माध्यम के अंदर इसको स्थानांत्रित कर देते हैं, फिर से 2 antibiotic हमें डालने हैं, इसके अंदर canamycin और carbonicillin, 3-4 सब्ताओं तक हम लोग इसको समवर्दित या culture करते हैं, ठीक है, तो पौदा विक्सित हो जाएगा, अब इस पौदे को हम लोग pot mint डालते हैं, ठीक है, pot के अ अंदर इसको established स्थापित कर देते हैं, और इस spot को कहां रखते हैं, भी green house के अंदर, ताकि ये उसके वातावरन के अंदर, environment के अंदर क्या हो जाए, अनकूलित हो जाए या adaptable हो जाए, तो जब adaptable हो जाता है, तो फिर इसको यहां से निकालते हैं, इस spot में से इस plant को, और field क जो soil होती है, या खेद की जो मरदा होती है, उसके अंदर स्थानांतरित कर देते हैं, या transfer कर देते हैं, चलिए, अब last में हम लोग करेंगे, gene स्थानांतरित की विदी की mechanism of gene transfer, gene का transfer या स्थानांतरित कैसे हुआ, तो TI plasmid की हम लोग बात करेंगे, TI plasmid का जो TDN ने भाग हो होता है, एक character होता है क्या, कि पादब के genome में समाकलित हो सकता है, ठीक है, ये जो plant का genome होता है, पादब के अंदर, जो केंदर के अंदर उसका DNA होता है, उसमें ये समाकलित या introduce हो सकता है, ये इसका गुण होता है, TDN का, ठीक है, परण के जो टुकडे होते हैं, पत्ती के ज जो T-DNA होता है ठीक है टीय प्लाजमिर का जो T-DNA होता है उसमें एक ओपेरोन होता है जिसको बोलते है विरओपेरोन उस विरओपेरोन को सक्रिय कर देता है पहले क्या होता है विरओपेरोन निश्क्रिय होता है इनेक्टिव होता है यह एस विरओपेरोन को सक्रिय कर देता है, active कर देता है, तो ये विरो-पेरोन किस का भाग है, TDN Lak inm चलिए, अब इसको डियागराम से देख लेते हैं भी, LEAF disc से एक रसायन या chemical निकलेगा जिसका नाम क्या है, ACETOSRIGGENvelmente क्या करेगा? विरो-पेरोन जो कि затा है किसका के बाद ये क्या करता है सक्रिय होते ही tdn भाग plasmid से प्रथक हो जाएगा ठीक है tdn जो कि ti plasmid का भाग है उस ti plasmid से tdn अलग हो जाएगा या separate हो जाएगा विरोपिरोन के सक्रिय होते ही और बहुत सी कोशिकाओं में प्रवेश कर जाता है जो पादप कोशिकाओं होती है leaf discs की जो cells हैं या कोशिकाए हैं बहुत सारी कोशिकाओं में यह जो TADNA भाग है यह प्रवेश कर जाएगा इस TADNA भाग में हमने क्या प्रवेश करवा रखा है हमारा वंचित gene या desired gene तो वो भी पादब की कोशिकाओं में प्रवेश कर जाएगा TADNA के साथ अब यह TADNA केंद्रक में जाकर अब यह जो TADNA है वो केंद्रक में जाता है और genome में समाकलित हो जाता है या genome, पादब genome के अंदर यह introduce हो जाता है तो TADNA के साथ-साथ जो हमारा वांचित gene या desired gene जो की हमने इसके साथ डाला था वो भी पादप के जनोम में जाकर समाकलित हो जाएगा इसके फलसरूप पादप का स्थाई रुपांतरन हो जाता है तो इस प्रकार से जो पौधा बनेगा उसके लक्षन में लक्षनों के अंदर वांचित परिवर्तन हो जाएगा इसका मतलब उसका क्या हो गया पर्मानेंट ट्रांस्फोर्मेशन या स्थाई रुपांतरन जो हो जाता है चले इसको डाइग्राम से समझ लेते हैं तो यह माली जी यह T.I.Plasmide है हमारे पास इसमें T.D.N. भाग के अंदर हमने वांचित जीन जो था या desired gene जो था उसको introduce करवाया था अब जैसे ही इसका विरोपेरोन एक्टिव होता है या सक्रिय होता है किसकी वज़ाए से लीफ डिस्क से जो एसिटोस रेंजोन निकला था उस रसायन की वज़ाए से तो यह T.D.N. भाग अलग हो जाता है इस T.I. plasmid से अब यह क्या करेगा भी पादप को शिका में प्रवेश कर जाएगा तो यह plant cell है पादप को शिका है इसमें यह प्रवेश कर जाएगा अब यह T.D.N. ने कहां जाएगा केंदर केंदर जाएगा ठीक है और केंदर केंदर क्या है भी पादप का जिनॉम है या प्लांट जिनॉम है ठीक है प्लांट का DNA है अब इस पादप के जिनॉम के अंदर ये जो TDNA part है वो समाविशित हो जाता है या इंट्रोडिूस हो जाता है ठीक है जिससे जिसके साथ साथ ये जो हमारा वांचित जीन है या कीर झाल और लुम है जाता है कीजित है जाता है झाल झाल